हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक नया टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं बायोमोलिक्यूल में, जिसका नाम है Carbohydrates. और इस टॉपिक में हम Monosaccharides को डिटेल में पढ़ेंगे, जबकि ओलिगोसैकेराइड और पॉलीसैकेराइड को हम फर्दर लेक्चर्स में कवर करेंगे। सबसे पहले what are carbohydrates? Carbohydrates are compounds of carbon, hydrogen and oxygen with a molecular formula of CXH2OY, यानी कि ऐसे कंपाउंड जो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बने होते हैं और जिनका molecular formula C X H two O Y होता है, Carbohydrates कहलाते हैं। और Monosaccharides में X is equal to Y होता है। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का रेशो टू रेशो वन होता है, इसीलिए इनको हाइड्रेट्स ऑफ कार्बन भी कहते हैं। ये फर्स्ट रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट होते हैं। सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट ही यूज होता है। बॉडी में ये मेन सोर्स है एनर्जी का, और हमारी डाइट में 55 टू 65% एनर्जी जो कार्बोहाइड्रेट से प्राप्त होती है, यानी कि जितनी हमें टोटल एनर्जी मिलती है उसका 55 टू 65 एनर्जी कार्बोहाइड्रेट प्रोवाइड कराता है। कार्बोहाइड्रेट की जो डेफिनेशन है वो क्या है? Carbohydrates are optically active, optically active poly hydroxy aldehyde और कीटोन्स, यानी कि ये ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड्स हैं जो अभी हमने पढ़ा कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से मिलकर बने हैं। पॉलीहाइड्रोक्सी का मतलब पॉली माने कई सारे, एक से ज़्यादा, more than one O H group, hydroxy का मतलब ओ एच ग्रुप, और एक एल्डिहाइड ग्रुप या एक कीटो ग्रुप, यानी कि ये कार्बोहाइड्रेट वो कंपाउंड होते हैं जो ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं, जिसमें एक से ज़्यादा ओ एच ग्रुप होता है, एक सी एच ओ ग्रुप या एक कीटोन ग्रुप होगा। इसलिए पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और कीटोन है, यानी कि या तो वो पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड होंगे या पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन होंगे। जिसमें एल्डिहाइड ग्रुप होता है वो एल्डोज कहलाते हैं कॉमनली, और जिसमें कीटोन ग्रुप होता है उसे कीटोज कहते हैं। जो सिंपल Carbohydrates होते हैं जो वाटर में सॉल्युबल होते हैं वो क्या कहलाते हैं? शुगर्स कहलाते हैं। तो शुगर्स क्या कहलाते हैं? शुगर्स का मतलब क्या है कि simple carbohydrate which are soluble in water. अब ये तो हो गई इसकी इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन के बाद अब आपको पढ़ना है क्लासिफिकेशन ऑफ Carbohydrates।
Carbohydrates को हम तीन ग्रुप्स में डिवाइड कर सकते हैं। मोनोसैकेराइड, ओलिगोसैकेराइड और पॉलीसैकेराइड। इनका जो ये क्लासिफिकेशन है ये किस बेस पर आधारित है कि ये हाइड्रोलाइसिस शो करेंगे या नहीं, यानी कि इनका हाइड्रोलाइसिस होगा या नहीं, ये फर्दर हाइड्रोलाइज्ड होंगे या नहीं, और अगर होंगे तो होने पर वो कितनी सेकेराइड यूनिट, कितनी स्मॉल यूनिट देंगे, उन्हें हम क्या बोलते हैं, कार्बोहाइड्रेट का क्लासिफिकेशन इस बेस पर होता है। तो मोनोसैकेराइड्स का मतलब है कि ऐसे कंपाउंड जो फर्दर हाइड्रोलाइज्ड नहीं होते हैं और उसमें सी थ्री से लेकर सी सेवन वाला एक कंपाउंड होता है, एक मॉलिक्यूल होता है और इनको फर्दर हाइड्रोलाइज्ड नहीं किया सकता। इसमें two to six monosaccharides units होती हैं, रियली टू टू टेन, और इसमें मोर देन टेन, यानी कि बहुत सारी, यानी कि ये हाइड्रोलाइसिस पर बहुत सारी मोनोमेरिक यूनिट यानी कि मोनोसैकेराइड्स देंगे, ये दो से छः देंगे और इसमें एक ही मॉलिक्यूल होगा। इसके एग्जाम्पल जो है सुक्रोज, लैक्टोज, माल्टोज, रेफिनोज एटसेट्रा। इसके example starch, cellulose, glycogen etcetera. तो अब हम जो क्लासिफिकेशन में पहुंचे तो पहली बात तो क्लासिफिकेशन किस बेस पर आधारित है कि वो हाइड्रोलाइज्ड आगे होंगे या नहीं होंगे, और होंगे तो हाइड्रोलाइसिस होने पर कितने मोनोसैकेराइड्स वो प्रोड्यूस करेंगे। जिसमें एक ही मॉलिक्यूल होता है वो मोनोसैकेराइड, जिसमें दो से छः होते हैं या रेयरली दो से दस तक हो सकते हैं वो ओलिगोसैकेराइड्स में बहुत सारे होते हैं वो पॉलीसैकेराइड्स। अब हमें डिटेल में पढ़ना है मोनोसैकेराइड्स, पॉलीसैकेराइड और ओलिगोसैकेराइड को हम फर्दर लेक्चर्स में पढ़ेंगे। तो मोनोसैकेराइड्स की पहला पॉइंट क्या हुआ कि इसमें एक ही मॉलिक्यूल होता है, कितना? तीन से सात कार्बन वाला। दूसरा पॉइंट कि Monosaccharides जो होते हैं वो फर्दर हाइड्रोलाइज्ड नहीं हो सकते और उनमें x is equal to phi होता है, फार्मूले में x is equal to y होता है। तीसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका कि सभी Monosaccharides रिड्यूसिंग शुगर्स होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि उनके फ्री एल्डिहाइड और कीटोन ग्रुप्स वो कैपेबल होते हैं C U plus plus cupric ion को C U plus cuprous ion में चेंज करने में। यही बेस है बेनेडिक्ट सॉल्यूशन और फेलिंग सॉल्यूशन का टेस्ट का कि ये ब्लू कलर जो है कॉपर सल्फेट का उसको ब्रिक रेड में चेंज कर देते हैं। और जो Monosaccharides होते हैं जिनमें फ्री एल्डिहाइड ग्रुप होता है वो एल्डोज कहलाते हैं, जिनमें जैसे राइबोज होता है, और जिसमें मोनोसैकेराइड जिसमें कीटोन ग्रुप फ्री होता है उसे हम बोलते हैं कीटोज, जैसे राइबोलोज है, फ्रक्टोज है, सेड्यूहेप्टुलोज है। अब इसके साथ साथ हमें ग्लूकोज से संबंधित थोड़ी सी बातें दो पढ़नी है, एनोमर्स और एपिमर और पायरुनोज एंड फ्रूनोज। फ्रूनोज पहले एनोमर्स और एपिमर। अगर हम एक्वस फॉर्म में देखें तो ग्लूकोज रिंग फॉर्म में नजर आता है, तो वहां पर अगर पोजीशन चेंज H और OH की, यानी कि OH और H की जो पोजीशन चेंज है वो अगर पहले कार्बन पर होती है तब हम उन्हें बोलते हैं एनोमर्स, और अगर वो पोजीशन चेंज दूसरे, तीसरे और चौथे नंबर पर होती है तब हम उसे बोलते हैं एपिमर। पहले हम एनोमर्स देखते हैं। अब हम इस एनोमर्स के आधार पर दो प्रकार के ग्लूकोज हैं, अल्फा और बीटा। ये रिंग चेन है, carbon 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 oxygen. अब इसमें हम देखेंगे कि पहले पायरेनोज और फ्यूरानोज वर्ड किसने दिए? हावर्थ ने दिए। है क्या पायरेनोज? सिक्स मेंबर्ड रिंग है ये, जिसमें पांच कार्बन एक oxygen. Furanose five carbon five membered ring है सॉरी, और जिसमें चार कार्बन एक ऑक्सीजन है। अब इसमें रिंग में एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच प्लस एक oxygen is equal to called pyranose ring. अब इस रिंग में जो अल्फा और बीटा फॉर्म है, इसका मतलब क्या है कि अगर OH इनसाइड की तरफ होता है चैन रिंग में तो इसे हम अल्फा बोलते हैं। दोनों का सेम होता है, बस अंतर क्या है कि अगर OH बाहर की तरफ है तो इसे हम बीटा फॉर्म बोलते हैं, और अल्फा और बीटा फॉर्म एनोमर्स होती है साइक्लिक फॉर्म में। That is alpha and beta glucose are the anomers in the cyclic form. अब ये चारों बात है। अब इसके बाद एपिमर। एपिमर का मतलब जो पोजीशन में चेंजेस होंगे वो किसमें होंगे? C two, C three, C four, यानी कि दूसरे, तीसरे और चौथे कार्बन पर होंगे। अब ये ग्लूकोज है, One two three four five six, six carbon straight chain हो गई है, ये स्ट्रेट चैन है ग्लूकोज की। अब इसकी इस पोजीशन पर H O H, H O H, O H, H, H O H, H और नीचे C H two O H है। अब ये दो मोनोमर्स हैं, एपीमर्स हैं इसके, गैलेक्टोज और मैनोज। गैलेक्टोज में जो चेंजेस आ रहा है, अब आप देखो कहाँ आ रहा है, H O H, O H, H O H, यहाँ पर एच, यहाँ पर एच। अब इसमें जो चेंजेस आ रहा है दोनों में, वो दोनों में चेंज कहाँ है कि यहाँ पर चौथी पोजीशन पर ओ एच है, इसमें चौथी पोजीशन पर एच है, इस तरफ उधर ओ एच है। मैनोज में देखो आप, मैनोज में जो चेंज नजर आ रहा है आपको वो कहाँ है, सेकंड पोजीशन पे देखो आप, यहाँ एच, यहाँ पर ओ एच, तो इसकी सेकंड पोजीशन पे चेंज, तो ये सेकंड पोजीशन पर है इसलिए एपीमर है, ये फोर्थ पोजीशन पे इसलिए ये भी एपीमर है। अब जो Monosaccharides है उसके क्लासिफिकेशन में Monosaccharides कई प्रकार के होते हैं। पहला है triose on the basis of carbon atom, tetrose, pentose, hexose और हेप्टोज। इसमें तीन कार्बन, इसमें चार कार्बन, इसमें पाँच, इसमें छः, इसमें सात कार्बन। ट्रायोज का जो एग्जाम्पल है वो है ग्लिसरल्डिहाइड डी एच ए पी, यानी कि डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट। अब Monosaccharides की एक प्रॉपर्टी और होती है कि सभी डी और एल फॉर्म में पाए जाते हैं एक्सेप्ट डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट, यानी कि डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन को छोड़कर सभी डी और एल फॉर्म में पाए जाते हैं, अर्थात ये पोलराइज लाइट को क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं। C H two O H, C double bond O, C H two O H, ये है डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन। तो ये इसको छोड़कर एक्सेप्ट this, ये सभी डी और एल फॉर्म में पाए जाते हैं, अर्थात डेक्स्ट्रोरोटेटरी होते हैं और लीवोरोटेटरी होते हैं। तो इसके एग्जाम्पल है ग्लिसरल्डिहाइड और डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन। टेट्रोज का एग्जाम्पल है एरिथ्रोज, और एरिथ्रोज के अलावा एरिथ्रुलोज, पेंटोज के राइबोज शुगर, डीऑक्सीराइबोज, इसके अलावा जाइलुलोज, हेक्सोज में ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज एटसेट्रा और इसका सीडो हेप्टुलोज, हेप्टुलोज में आ भी रहा है हेप्टो। अब जो इसके बाद हमें पता होना चाहिए वो पता होना चाहिए इसके Monosaccharides के फंक्शन। सबसे पहले जो ग्लूकोज है वो मेन रेस्पिरेटरी प्रोडक्ट है। अभी हमने पढ़ा कि जो मेन प्रोडक्ट है रेस्पिरेशन में यूज़ होने वाला वो ग्लूकोज होता है और इसी से हम एनर्जी ऑब्टेन करते हैं। फ्रक्टोज जो होता है हनी में और स्वीट, स्वीट, स्वीट फ्रूट्स में पाया जाता है और उसे हम फूड के रूप में यूज़ करते हैं। पेंटोज शुगर जैसे आराबिनोज और जाइलुलोज पॉलीमर्स बनाते हैं जो हेमिसेलुलोज का कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, यानी कि हेमिसेलुलोज के बनाने में हेल्प करते हैं। राइबोज और डीऑक्सीराइबोज शुगर जो होती है पेंटोज शुगर होती है जो डीऑक्सीराइबोज डीएनए में और राइबोज शुगर आरएनए में बनाने में हेल्प होती है। एरिथ्रोज जो होता है वो रॉ मटेरियल होता है सिंथेसिस ऑफ एंथोसाइनिन, लिग्निन और कुछ अमीनो एसिड जैसे ट्रायोसिन और फिनाइलेनिन। इसके अलावा राइबुलोज फॉस्फेट जो होता है वो आरयूबीपी बोलते हैं, जिसको राइबुलोज बिसफॉस्फेट भी बोल देते हैं, तो वो एक्सेप्टर होता है फोटोसिंथेसिस में। पहली रिएक्शन जो होती है सी ओ टू को एक्सेप्ट करने वाली, उसमें वो यूज़ होता है। एस्कॉर्बिक एसिड एक शुगर एसिड होता है जो विटामिन सी होता है और वो कोलेजन फॉर्मेशन में यूज़ होता है। ट्रायोज, टेट्रोज और पेंटोज और हेप्टोजेज वो इंटरमीडिएट्स होते हैं सभी रेस्पिरेशन में और फोटोसिंथेसिस में। इसके अलावा Monosaccharides आगे जाकर पॉलीसेकेराइड्स बनाते हैं जो स्ट्रक्चर भी बनाने में हेल्प करते हैं, स्टोरेज में भी हेल्प करते हैं। और राइबोज शुगर एटीपी के फॉर्मेशन में यूज़ होती है, N A D P, N A D P, N A D, N A D P और एफ ए डी के फॉर्मेशन में भी यूज़ होती है। अब इसके बाद थोड़ा बहुत हमें पॉइंट पता होना चाहिए ग्लूकोज के बारे में, फ्रक्टोज के बारे में। तो ग्लूकोज जो होती है वो ब्लड शुगर कहलाती है क्योंकि ग्लूकोज ब्लड में प्रेजेंट होती है। इसके अलावा ये ग्रेप्स में प्रेजेंट होती है अबंडेंटली, इसलिए इसको ग्रेप शुगर भी बोलते हैं। ग्रेप्स बाकी सभी फ्रूट्स में फ्रक्टोज पाया जाता है और फ्रक्टोज सबसे स्वीटेस्ट शुगर होती है नेचर में, नेचर, नेचुरल शुगर जो पाई जाती हैं। इसके अलावा जो फ्रक्टोज होता है वो फ्रूट्स में, मैक्सिमम फ्रूट्स में और हनी में पाया जाता है।